आज हम बनाएँगे राजमा की सब्ज़ी। ये ढाई सौ ग्राम राजमा है। इसको मैंने अच्छी तरीके से धोकर रात भर पानी में भिगो के रखा था। अब एक कुकर ले लेते हैं। इसमें अब हम ये राजमा डालेंगे। इसके बाद हम इसमें दो गिलास के करीब पानी डालेंगे। पानी हमें इतना डालना है जितना कि राजमा पानी में अच्छी तरीके से डूब जाए। इस तरीके से। अब इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। एक चम्मच ये नमक डाल रही हूँ मैं। अब हम इसे ढककर गैस पे चढ़ा देते हैं और गैस का फ्लेम को ऑन कर देते हैं। अब इसे हम दो से तीन तीन से चार सीटी आने तक पकने देंगे। हाई फ्लेम पे ही पका लेंगे हम। तो तीन से चार सीटी आ गई है तो गैस से कुकर को नीचे उतार लेते हैं और इसका प्रेशर निकलने देते हैं। इसका प्रेशर निकलने के बाद हम इसे चेक कर लेते हैं, राजमा अच्छी तरह से गले भी है या नहीं। कभी-कभी ऐसा होता है कि राजमा नहीं गलती है। तो ये देखिए राजमा हमारी गल गई है। तो चलिए अब एक कढ़ाई में दो चम्मच तेल को गर्म होने देते हैं। इसके बाद हम एक चौथाई चम्मच के करीब जीरा डालेंगे और एक तेज़पात। जीरा को चटकने देते हैं गोल्डन ब्राउन होने तक। इसके बाद दो से तीन हरी मिर्च का टुकड़ा डाल देंगे इसमें। इसके बाद हम प्याज का पेस्ट लेंगे। ये एक मीडियम साइज़ का प्याज था, इसका पेस्ट मैंने बना ली थी। अब इसको चला के कुछ सेकंड के लिए इसी तरीके से चलाते हुए पका लेंगे। अब हम इसमें जो टमाटर का मैंने पेस्ट बनाई है, अब उसको हम डालेंगे इसमें। एक टमाटर ली थी मैंने, उसका भी पेस्ट बना ली थी। अब इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इन सबको अच्छी तरीके से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे और कुछ देर हम इस तरीके से पका लेंगे। इस तरीके से पकाने के बाद हम इसमें एक चम्मच के करीब धनिया पाउडर डालेंगे और आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये एक चौथाई चम्मच गरम मसाला। इन सबको अच्छी तरीके से मिला लेते हैं और मसाले को अच्छी तरीके से चलाते हुए पका लेंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि मसाला और अच्छी तरीके से पक जाए। तो इसको इस तरीके से मिक्स कर लेंगे।
और इसको हम ढक के लो टू मीडियम फ्लेम पर हम पका लेंगे दो से तीन मिनट के लिए। तो दो से तीन मिनट हो गई है, मसाला अच्छी तरीके से पक भी गई है। तो चलिए इस तरीके से हम चला के मिक्स कर लेते हैं। मसाले को इसी तरीके से चलाते हुए हम पका लेंगे। अब इसमें उबाला हुआ राजमा डालेंगे और इनमें अच्छी तरीके से मसाले में राजमा को हम मिक्स कर लेते हैं। इसी तरीके से हम मिक्स करते हुए एक मिनट के लिए चलाते हुए पका लेंगे। तो ये हमारी मसाला राजमा में अच्छी तरीके से मिक्स हो गई है। अब हम पहले नमक डाले थे और बाद में भी मैं थोड़ी सी नमक डाल रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल देना और इन सबको भी अच्छी तरीके से चला के मिला लेंगे। अब हम इसमें ग्रेवी के लिए पानी ऐड करेंगे। तो ये एक गिलास के करीब में पानी का यूज़ कर रही हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा आपको जिस तरह का ग्रेवी पसंद है उस हिसाब से आप पानी इसमें डाल सकते हैं। तो ये देखिए, इस तरीके से हम फिर मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम उबलने देते हैं इसको। जैसे ही उबाल आने लगेगा फिर हम इसे ढक देंगे। ढक के पाँच पाँच मिनट के लिए हम पका लेंगे हाई फ्लेम पे ही। तो ये देखिए हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार है। ये आप देख सकते हैं कितनी अच्छी बनकर तैयार हुई है। तो चलिए इसे चलाकर हम मिक्स कर लेते हैं। तो मुझे ऐसा ही ग्रेवी चाहिए था, ना ज़्यादा थिक ना ज़्यादा पतला, मीडियम, बिल्कुल ऐसा ही बनकर तैयार हुआ है। तो चलिए हम इसे ढककर सब्ज़ी को रेस्ट होने के लिए रख देते हैं। तो सब्ज़ी रेस्ट हो चुकी है। तो चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं एक बाउल में। ये देखिए कितनी अच्छी सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है। मेरी बस आपसे यही विनती है कि मेरी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना और अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करना। मेरी बस आपसे ये रिक्वेस्ट है। Thank you.